हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों कई दिनों के छुट्टियों के बाद मैं आज फिर से हाजिर हुआ हूँ और आपके लिए मैं अब से कांटीन्यू इंग्लिस ट्रांसलेशन इंग्लिस ग्रामर से समंधित वीडियो लेकर आता रह देंगे और आप धेड़ सारी वर्ड मीनिंग भी सीखेंगे तो इस वेडियो को पूरा जरूर देखिएगा छोटी सी इंग्लिस न्यूज है ज्यादा बड़ी नहीं है ठीक है तो चलिए हम सुरू करते हैं देखते हैं किस न्यूज में क्या है थोड़ा इंट्रस्टिंग न्यूज है पूरा देखेंगे तो मज़ा आएगा ओके जैसा कि आप देख रहे हैं उपर इसका टाइटल है अवनीस सरण एन आईएस ऑफिसर तो अवनीस सरण एक आईएस ऑफिसर है ठीक है आई देखते हैं उन्हें किस तरह का मैसेज प्राप्त हुआ है एक पैरेंट्स जी कहते हैं कि जो ये मैसेज मुझे जो संदेश मुझे प्राप्त हुआ है इसका रिपलाई मुझे क्या देना चाहिए वाट सुड रिपलाई मतलब होता है जवाब देना ठीक है सुड यानी चाहिए तो इस मैसेज का इस संदेश का हमें क्या जवाब देना चाहिए क्या देना चाहिए तो आएए देखते हैं कि actually में message क्या था संदेश उन्हें क्या प्राप्त हुआ था बड़ा interesting है ठीक है ध्यान से सुनिएगा उन्हें message प्राप्त हुआ जिसमें लिखा था good evening sir good evening sir मतलब की साम का नमस्कार ठीक है स्रिमान जी से साम का नमस्कार my daughter is in class 5 मेरी पुत्री class 5 में है यहीं पाचमी class में है ठीक है I want I want मैं चाहता हूँ to make banana ठीक है to make मतलब banana भी होता और बनाने के लिए भी होता जैसे to play खेलना या खेलने के लिए to go जाना या जाने के लिए तो दोनों ही sense होता है आप दोनों ही earth sentence के according निकाल सकते हैं ठीक है I want to make मैं बनाना चाहता हूँ her carrier उसका भविस्य हर याने उसका किसी female के लिए as के रूप में an IAS officer एक IAS officer के रूप में मैं उसका carrier उसका भविस्य बनाना चाहता हूँ kindly guide me किरपया करके मेरा mark दर्सन करें guide याने mark दर्सन करना किसी को रास्ता दिखाना ठीक है guide इसको पढ़ेंगे guid guide याने की mark दर्सन करना kindly याने की किरपया या किरपा करके ठीक है me याने मुझे on याने पर on याने पर तो मुझे mark दर्सन करें किस पर how I can make an environment for her to study तो वो जानना चाहते हैं how याने कैसे मैं कैसे I can make, मैं बना सकता हूू, can याने सकता है, सकती है तो मैं कैसे बना सकता हूँ an environment एक परिवेस, एक वाता वरण for याने के लिए her, हर याने उसके तो उसके लिए to study पढ़ने के लिए ठीक है, study करने के लिए अध्यान करने के लिए मैं उसके लिए एक environment एक परिवेस एक वाता बरण कैसे बना सकता हूँ right C is fond of book reading तो वो बताते हैं उसके parents C जो उनकी बेटी है, daughter है C is fond of, वह सौकीन है is यानि है, fond of यानि होता है किसी का सौकीन होना किसी भी चीज़ का book reading, तो book reading की वो सौकीन है kindly guide some books kindly, जैसे मैंने भी बताया कि kindly यानि किर्पिया करके guide यानि मार्ग दर्सन करें some books, कुछ पुष्टकें so that, ताकि C can enhance C can enhance, ताकि वह enhance कर सकती है मतलब की बढ़ा सकती है enhance मतलब होता है increase करना या बढ़ाना, ठीक है knowledge बढ़ाना, ग्यान बढ़ाना तो हर knowledge तो वह अपना knowledge अपना ग्यान enhance कर सकती है बढ़ा सकती है, ठीक है enhance मतलब की बढ़ाना तो वो उनसे क्या पूछते हैं बुक्स को सलाह चाते हैं कि कोई उन्हें अच्छी सी बुक बता दें अब देखिए बच्चे भी पांच साल की है और उनको अभी से फिक्र है उसको आयस बनाने की लेकिन यह बहुत छोटी सुमर है जिस उमर में बच्चों को खेलना पढ़ना फ्री होकर उन्हें जीना चाहिए ताकि उन्होंका मांसिक और सारीरिक विकास अच्छी तरह से हो सके उसमर में पैरंट्स कुछ इंता होती है कि वो उनके कैरियर को लेकर बहुत गंभीर हो जाते इतना गंभीर आई थिंक नहीं होना चाहिए ठीक है आपको क्या लगता है आप कर्वेंट करके मुझे बता सकते हैं क्लियर है चलिए थोड़ी सी न्यूज है आगे बढ़ते हैं seeking your kind guidance seeking मतलब होता है खोजना, seek करना, खोजना, तलास करना, your kind guidance आपका बिनम्र जो मार्ग दरसन है काइंड मतलब दयालू भी होता है बिनम्री भी होता है तो आपका जो अच्छा बी होता है आपका जो अच्छा गाइडनस है बिनम्र जो आपका मार्ग दर्शन हम खोज रहे हैं ठीक है ऐसा parents लिखते हैं अब आएधे देखते हैं यह तो उनका message था जो उन्होंने लिखा था AIS officer को अब आई देखते हैं उनका reaction क्या हुआ parent ask से parent पोचते हैं parent पोच्चते हैं AIS officer से how to prepare कैसे तयारी करें prepare मतलब तयारी करना class 5 यह कैसे तयार करें class 5 daughter पाचमी क्लास में पुत्री है for IS, IS के लिए officer shares officer जो है share करते हैं, यानि कि share करना मतलब कि दोसरों के साथ माटना तो वो share करते हैं text, जो लिखा हुआ कोई चीज होता है, matter यसे later है, पत्र है, कुछ भी है जो लिखा हुआ है, इसको हम text कहते हैं, ठीक है जो लिखा होता है, चाहे वो हिंदी में हो, या इंग्लिस में हो तो वो जो text था लिखा हुआ संदेश, वो share करते हैं अपने account में, उनका tweet हना, twitter होता है उसमें उन्होंने इस तरह से लोगों के साथ share किया था कि मुझे इस तरह से SMS प्राप्त हुआ है आइस ओफिसर अवनीस सरण shared, उन्होंने share किया दोसरों के साथ बाटा a screenshot of text message वो जो text संदेश उनको प्राप्त हुआ था उसको screenshot लेके उन्होंने share किया दोसरों के साथ बाटा he received from a parent from यानि say यानि एक तो उन्होंने एक parent से यानि एक parent है माता या पिता होंगे he received, उन्होंने प्राप्त किया received यानि प्राप्त किया ये message उन्होंने प्राप्त किया एक parent से उसी को उन्होंने share किया clear है seeking his guidance उनके मारदर्सन को खोजते हुए to prepare तयार करने के लिए their daughter अपने पुत्री अपने पुत्री को तयार करने के लिए उनकी मारदर्सन खोजने के लिए who is in class 5 who याने जो ठीक है आपको बता दें कि जब question नहीं होता है तब who का मतलब जो होता है ये एक relative pronoun है यहाँ पर कोई question नहीं है वो बता रहे हैं उसके बारे में कि जो who is in class 5 जो class 5 में है जो class 5 में है to become an IS officer न मतलब एक जैसा कि मैंने बताया भी आपको to become मतलब होता है होने या बनना बनने के to become an IS officer तो एक IS officer बनने के लिए है ना जो कि class 5 में daughter है पुत्री है वो उनका guidance चाहते है clear है तो इस तरह से यह संदेश था what should I reply to this message जैसे मैंने अभी आपको ओपर होताया किसका मतलब होता है कि हमें इस SMS को क्या reply देना चाहिए क्या जवाब देना चाहिए what should I reply to this message Saran wrote Saran ने लिखा wrote क्या है right का second form लिखा क्या लिखा responding to Saran's tweet ठीक है तो Saran's के tweet को जवाब देते हुए respond ने जवाब देना होता है जवाब देते हुए उन्होंने लिखा IFS officer एक IFS IFS officer परवीन कासवान ने reply दिया ठीक है उन्होंने जवाब दिया they are already late वे पहले से ही late है ऐसा वो कह रहे है ठीक है तो ये छोटा सा news था बस इतना ही तो ये news आपको कैसे लगी आपने कितना कुछ सीखा है आप कमेंट करके बताएंगे इस news को इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद